Hello everyone, most welcome to LAYER 3 EDUCATION. और आज जो हम पेपर सॉल्व करने जा रहे हैं ये है आपका, एक सेकंड में थोड़ा सा बता देता हूँ, ये है आपका जनरल नर्सिंग का पेपर है ये, ठीक है। और ये है 2018 का पेपर। ये पूरा आज आपको मैं सॉल्व करवाऊंगा, tenth of June 2018 nine A M. और इसमें अभी मैं आपका English का वीडियो बना रहा हूँ और कुछ समय बाद जो आपके मैम हैं वो आपके लिए बायोलॉजी के जो इसमें सब्जेक्ट हैं उनसे रिलेटेड भी चैप्टर बनाएंगे, ठीक है। तो अभी हम डिस्कस करेंगे English का पेपर। तो चलिए देखते हैं English का पेपर सबसे लास्ट में इसमें मिलेगा अपने को। एक सेकेंड, बहुत इजी वे में आप English में नंबर कवर कर सकते हैं। आपके थर्टी मार्क्स का English आता है, ठीक है। तो अभी हमको यहाँ पर सबसे लास्ट में मिलेगा ये, और मैं आपको बताऊंगा कि कितना इजी वे में आप English के क्वेश्चन को कर सकते हैं और बहुत ही सिंपल क्वेश्चन आपके पूछे जाते हैं, ठीक है। ये यहाँ से देखिए क्वेश्चन आपका पहला आ जाता है और पहला क्वेश्चन आपका है एवरीवन अप्रिशिएट्स। एक मिनट थोड़ा सा पेन चेंज कर लेते हैं हम लोग। हम्म, देखिए लिखा हुआ है everyone, everyone appreciates him his honesty, और ऑप्शन दिए हैं बाय, इन, फ्रॉम और फॉर। तो यहाँ पर सही जवाब जो इसका हो जाएगा ना वो हो जाएगा एवरीवन अप्रिशिएट्स हिम। हर कोई उसको अप्रिशिएट करता है काय के लिए, फॉर his honesty, उसकी ऑनेस्टी के लिए, उसकी ईमानदारी के लिए। वो ईमानदारी से काम करता है तो हर कोई उसको क्या करता है, अप्रिशिएट्स करता है। यहाँ पर एक और चीज़ लगे हाथ में बता देता हूँ कि यहाँ पर ये जो एवरीवन है ना, इस एवरीवन के साथ में जो हम वर्ब लेते हैं उस वर्ब में हमेशा हमको एस या ई एस का यूज़ करना होता है, क्योंकि एवरीवन जो है वो एक सिंगुलर सब्जेक्ट है और अगर सिंगुलर सब्जेक्ट है तो इसके साथ जो वर्ब आएगी उसमें हमको क्या ऐड करना पड़ेगा, एस या ई एस। देखिए ये छोटी-छोटी बातें जो मैं आपको क्वेश्चन के साथ में बताऊंगा इसका आपको ध्यान रखना है, क्योंकि एग्जाम में क्या होता है कि सब तरह की जानकारी होना जरूरी है। दूसरी बात, आपसे अगर पूछ लिया जाए कि ऑनेस्टी क्या है, तो यहाँ पर जो ऑनेस्टी होता है ना ये एक नाउन होता है। अगर कोई भी वर्ड जो है वो यदि मान लीजिए कि किसी भी पजेसिव प्रोनाउन के बाद आता है, ये आपका हिज हो गया, माय हो गया, योर हो गया, ये सब पजेसिव प्रोनाउन होते हैं। तो इसके बाद में अगर कोई भी वर्ड आता है तो वो बाय डिफ़ॉल्ट क्या कहलाता है, आपका नाउन कहलाता है। तो यहाँ पर जो ऑनेस्टी होगा ये आपका क्या हो जाएगा, नाउन हो जाएगा। अब इसके बाद में एक अनसीन पैसेज आ रहा है जिसको हम सॉल्व नहीं करेंगे क्योंकि इसमें टाइम बहुत लग जाएगा, ठीक है। हम लोग अभी ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन सॉल्व कर रहे हैं। तो अगला क्वेश्चन हमारा आ जाता है यहाँ से ये देखिए क्या लिखा हुआ है, आराम से पढ़िए इसको। ये बोल रहा है कि out of the four sentence given below choose the one which is the grammatically correct. आपको ये बताना है कि इन चारों में से ऐसा कौन सा है जो ग्रामेटिकली करेक्ट है। बहुत सारे स्टूडेंट को ऐसा लगता है कि सर ये क्वेश्चन हमें पूरा पूरा सेंटेंस पढ़ना पड़ेगा, ऐसा नहीं है। अगर आपकी ग्रामर अच्छी है तो कुछ चीज़ें होती है जिससे आप ईजी वे में पकड़ सकते हो। जैसे कि पीछे देखिए क्वेश्चन मार्क लगा हुआ है। अब इस क्वेश्चन मार्क से समझ में आता है कि आगे सबसे पहले <clears throat> सबसे पहले वर्ब होनी चाहिए। जैसे कि यहाँ पर देखिए डिड डिड डिड, और एक लॉजिक और होता है कि डिड जो होता है उसके जस्ट बाद हमेशा सब्जेक्ट आ जाता है और सब्जेक्ट के बाद में जो वर्ब होती है ना उसकी रहती है फर्स्ट फॉर्म। तो अब यहाँ पर देखिए यहाँ पर टेल्ड लिखा है जो कि सही नहीं है, फिर यहाँ पर टोल्ड लिखा है जो कि सही नहीं है, और आखिरी में लिखा हुआ है टेल जो कि बिल्कुल सही है। तो सही जवाब यहाँ पे हो जाएगा ऑप्शन नंबर फोर। तो इस प्रकार से आप आराम से पता कर सकते हैं कि ग्रामेटिकली करेक्ट कौन सा है। तो ग्रामेटिकली करेक्ट पता करने के लिए हमको ग्रामर का सही नॉलेज होना ज़रूरी है। बोलो क्लियर है ये? अगला प्रश्न देखते हैं सिक्स नंबर वाला क्या बोल रहा है। लिखा है out of the four sentence given below choose the one which is grammatically correct. मतलब अब इन चारों में से वापस से बताना है कि कौन सा करेक्ट है। तो देखिए यहाँ पर do not, do not, does not, does not लिखा है। ठीक है, सबसे पहले तो शेरॉन जो है वो एक सिंगुलर सब्जेक्ट है, और अगर अपना सब्जेक्ट सिंगुलर होता है तो उसके साथ में हम वर्ब की फर्स्ट फॉर्म के साथ में क्या लगाते हैं, एस या ई एस लगाते हैं, है ना। तो यहाँ पर ये दो ऑप्शन तो यहाँ से कट जाते हैं। अब दो बचते हैं मेरे पास में, does not makes, does not make. तो डज not जो होता है, मैं आपको बता दूं कि ये जो डज not होता है ना, इसके बाद हमेशा वर्ब की फर्स्ट फॉर्म आती है, उसमें कोई भी एस या ई एस नहीं लगता है। तो इसलिए यहाँ पर सही जवाब हो जाएगा फोर्थ, क्योंकि इसमें एस लगा हुआ है, ये रॉन्ग हो जाता है। बोलिए ये बात समझ में आती है आपको। सेवन नंबर का क्वेश्चन देखते हैं। सेवन नंबर का क्वेश्चन देखिए क्या लिखा हुआ है। लिखा है they tried to save their marriage. सबसे पहले हम डायरेक्शन पढ़ते हैं क्योंकि वो ज़्यादा ज़रूरी है। लिखा हुआ है a sentence with an underline phrasal verbs is given below. यहाँ पर देखिए फ्रेजल वर्ब्स क्या होता है। ये जो फ्रेजल वर्ब होता है ना, phrasal verb is the combination of a verb and preposition. मतलब कि जब भी कभी किसी वर्ब के साथ में कोई प्रीपोजिशन ऐड होती है तो इसको हम बोलते हैं क्या, फ्रेजल वर्ब। जैसे कि आपने सुना होगा कि गेट आउट, तो इसमें ये जो गेट है ये एक वर्ब है और इसके साथ में लिखा हुआ है आउट, ये एक प्रीपोजिशन है। ये दोनों जब मिलेंगे तो मीनिंग नया हो जाएगा। जैसे कि आपने सुना होगा मेकअप, जैसे कि मैं मेकअप करके आ रही हूँ, तो मेकअप करके आ रही हूँ मतलब मेक वर्ब हो गई, अप प्रीपोजिशन हो गई, है ना। जैसे कि आपने सुना होगा ब्रेक अप, तो ब्रेक अप का मतलब होता है आ, क्या होता है, आ, वो ब्रेकअप करते हैं ना आप, तो आपको तो पता ही है, मेरे से ज़्यादा जानकारी रखते हैं आप लोग। तो ब्रेकअप का मतलब होता है एंड अ रिलेशनशिप, जब रिलेशनशिप एंड हो जाती है। इसी टाइप से यहाँ पर लिखा हुआ है फेल अपार्ट। अब यहाँ पर देखिए जो फेल लिखा है ना, ये वास्तव में फॉल है, फॉल की सेकंड फॉर्म है, क्योंकि वर्ब जो होती है ना वो सेंटेंस के अकॉर्डिंग चेंज होती है। तो फॉल अपार्ट जो होता है ये एक फ्रेज है और इसका मतलब जो होता है वो होता है ब्रेक, और यहाँ ब्रॉक लिखा है क्योंकि यहाँ पर फेल लिखा है, ये इसका सही मीनिंग होगा।
और ये फ्रेजल वर्ब का पूरा एक चैप्टर है जिसमें आपको लुक की फ्रेजल वर्ब पढ़ाई जाती है, जिसमें आपको ब्रेक की फ्रेजल वर्ब पढ़ाई जाती है, ठीक है। इसके अलावा हमारा जो है कोर्स चलता है, जैसे कि आप यदि आप G N S T P N S T की तैयारी कर रहे हैं तो इसमें आपकी पूरी इंग्लिश कवर करवाई जाएगी, English grammar. तो ये हमारा एक कोर्स चलता है, उस कोर्स में आप within two and half month, ढाई महीने में आपके पूरे इंग्लिश का कोर्स कर सकते हो, उससे बाहर आपके एग्जाम में कुछ भी नहीं आएगा, ठीक है। तो ये कोर्स ज्वाइन अगर आप करना चाहते हैं तो उसके लिए आप मुझे इस नंबर पर मैसेज कर सकते हैं, आपको पूरी डिटेल और आपको डेमो क्लासेस, डेमो नोट्स भी दे दिए जाएंगे, जिससे आप एक बार पूरा आपका एक, एक चैप्टर जो होगा फर्स्ट चैप्टर, उसका हम पूरा डेमो क्लास देंगे और साथ ही साथ आपको डेमो नोट्स भी दे देंगे और प्रैक्टिस सेट भी दे देंगे, तो आप आराम से देख सकते हैं कि किस तरीके से हम आपको पढ़ाएंगे। तो इस नंबर पर आप लिख के भेजेंगे ज्वाइन, जो भी आपकी एग्ज़ाम है, P N S T, G N T S T जो भी है, तो वो आपको वहाँ पर लिखना है ऐसे और इस नंबर पर मैसेज करना होगा। तो इसमें हम आपको पूरा फ्रेजल वर्ब जो एक सिस्टमेटिक वे में टेंस, वॉइस, नरेशन, क्योंकि आपके एग्जाम में टेंस, वॉइस, नरेशन के क्वेश्चन डेफिनेटली आते हैं। अगला प्रश्न देखिए, जैसे कि यहाँ पर अगर आपको इसका मीनिंग ही पता होगा ना कॉल फॉर का, तो आपका काम हो जाएगा, क्योंकि कॉल फॉर जो है ये एक फ्रेज है और इसका मतलब जो होता है वो क्या होता है, वो होता है डिमांड करना। क्या करना, डिमांड करना। तो द, अब इसमें पूरा सेंटेंस पढ़ने की ज़रूरत नहीं है आपको। जैसे कि एक फ्रेज होती है लुक इनटू, तो लुक के साथ में इनटू लगता है ना, तो इसका मतलब क्या निकलता है पता है, इसका मतलब निकलता है इन्वेस्टिगेशन करना। लुक इनटू मतलब investigation. Look after, look after का मतलब हो जाता है टेक केयर, मतलब कि देखभाल करना, लुक आफ्टर। तो ये इस प्रकार से फ्रेजल वर्ब होती है। जैसे कि लुक ओवर, लुक ओवर का मतलब होता है एग्जामाइन करना, ठीक है, ये होता है आपका लुक ओवर। तो ये इस प्रकार से आपको अगर फ्रेज याद है तो आपका काम हो जाएगा। अगला है sons are traditionally expected to emulate. अब देखिए यहाँ पर लिखा हुआ है कि मोस्ट सिमिलर आपको बताना है, most similar in the meaning to the underline word, और वर्ड क्या है आपका इम्यूलेट। इम्यूलेट का मोस्ट सिमिलर जो है वो क्या होगा, नेग्लेक्ट होगा, इमिटेट होगा, कॉन्ट्रेडिक्ट होगा या क्रिटिसाइज होगा। तो sons are traditionally expected to emulate their fathers. अब देखिए यहाँ पर सन क्या करते हैं, जैसे बेटा, मैं बेटा हूँ मेरे पिताजी का, तो मैं जनरली क्या करूँगा, जैसा मेरे पिताजी करेंगे वो मैं करूँगा। तो एमुलेट जो होता है इसका अर्थ क्या होता है, इसका अर्थ होता है इमिटेट करना। इमिटेट का मतलब होता है कॉपी करना किसी को, मतलब उस जैसे छोटे छोटे बच्चे होते हैं वो क्या करते हैं, वो बड़ों को देखते हैं या किसी और को देखते हैं और जैसा वो कर रहा है वैसे वो करते हैं। तो try to imitate, the children try to imitate, वो इमिटेट करने की कोशिश करते हैं। इमिटेट का मतलब क्या होता है, कॉपी करना। अगला प्रश्न हम देख लेते हैं। लिखा हुआ है he was banished to an un Inhabited Iceland for a year. अब यहाँ पर ये जो बैनिश है, आपने सुना होगा बैनिशमेंट करना। बैनिशमेंट का मतलब होता है किसी को देश निकाला दे देना। ये एक वर्ड है बैनिशमेंट, इसका मतलब होता है देश निकाला, और इसका मतलब बैनिश का मतलब यहाँ से समझ में आता है किसी को बाहर कर देना। अच्छा, ये क्या पूछ रहा है आपसे? <clears throat> ये आपसे पूछ रहा है अपोजिट बताओ इसका, है ना, अपोजिट। तो अब अपोजिट अपन यहाँ पर बताएंगे कि जब किसी को बैनिश करना मतलब बाहर निकालना, तो इसका अपोजिट हो जाएगा उसको वापस से क्या करना, एडमिट करना। ठीक है, इलेवन नंबर का क्वेश्चन देखते हैं। Jawaharlal Nehru, Jawaharlal Nehru was first prime minister of India. तो बहुत ही बेसिक क्वेश्चन है, was the first prime minister, क्योंकि ये जो फर्स्ट, सेकंड, थर्ड और इस टाइप की जो चीज़ें होती है इनके साथ में हम क्या लगाते हैं, इनके साथ में लगाया जाता है द। ठीक है, द फर्स्ट प्राइम मिनिस्टर। अगला क्वेश्चन है Kalidas is often called Shakespeare of India. इसका एक बेसिक सा कंसेप्ट आपको बताता हूँ कि जब भी कभी ऑफ से दो नाउन को जोड़ा जाता है ना, तो ऐसे केस में जो पहले वाला नाउन होता है उसके साथ में हम लगाते हैं आर्टिकल the, इसलिए यहाँ पर आ जाएगा Kalidas is often called the Shakespeare of India. तो जब भी कभी ऑफ से दो नाउन को जोड़ा जाता है, जैसे कि मैंने यहाँ पर लिखा कि beauty of Kashmir, beauty of Kashmir, तो यहाँ पर आ जाएगा द ब्यूटी ऑफ कश्मीर, क्योंकि ऑफ से दो नाउन को अगर आप जोड़ रहे हैं तो फिर आपको यहाँ पर क्या लगाना पड़ता है, द लगाना पड़ता है। अगला क्वेश्चन है आपके पास में they after we had left. देखिए यहाँ पर एक लॉजिक है आफ्टर वाला। आफ्टर जो होता है इसके बाद हमेशा हेड थर्ड फॉर्म आता है, फिक्स है ये, और इस साइड में आता है वर्ब की सेकेंड फॉर्म। तो अगर आप इस स्ट्रक्चर को देखते हुए चलें, देखिए मैं आपको जो टेंस पढ़ाऊंगा ना सिस्टमेटिक, उस टेंस में क्या होगा कि मैं आपको बिल्कुल जैसे कि ये फॉर्मूले बता रखे हैं तो इसी टाइप से शॉर्ट ट्रिक बताऊंगा तो आपका काम अच्छा हो जाएगा। जैसे कि आफ्टर है तो आफ्टर जो होता है ना इसके जस्ट बाद यहाँ पर क्या आया, हेड लेफ्ट, ठीक है, हेड थर्ड फॉर्म। और आफ्टर के इधर जो आएगा ना ये क्या आएगा पता है, वर्ब की सेकंड फॉर्म, मतलब यहाँ पर आपका क्या आ जाएगा, अराइव्ड आ जाएगा। बोलो बात समझ में आई। आफ्टर के इधर आपका क्या आ जाएगा, वर्ब की सेकंड फॉर्म आ जाएगी। फोर्टीन नंबर का क्वेश्चन देखते हैं, silver as well as cotton. तो देखिए यहाँ पर एज वेल एज लिखा हुआ है, एज वेल एज एक कनेक्टर होता है, कभी भी ध्यान रखिएगा। जैसे कि एंड होता है ना, तो मैंने यहाँ पर लिखा जी राम एंड श्याम, तो इसमें किसको देखा जा रहा है पता है, इसमें राम एंड श्याम दोनों को देखा जा रहा है। तो यहाँ पर वर्ब जो होती है वो प्लूरल आती है जैसे है, लेकिन इसमें सिल्वर लिखा हुआ है और सिल्वर मतलब सिंगुलर सब्जेक्ट हो गया ये, तो इसको देखते हुए इस साइड में क्या आ जाएगा, silver as well as cotton, मतलब यहाँ पर आपका क्या आ जाएगा, हेज। ये इसका सही जवाब हो जाएगा, ठीक है। और एक और देख लेते हैं हम फिफ्टीन नंबर का क्वेश्चन, इसके बाद में हम अगले वीडियो में देखेंगे। ये वीडियो आपको कैसा लगता है आप मुझे ज़रूर बताएं, और आप आ, मतलब कि कोर्स भी लेना चाहते हैं तो मैंने जो नंबर दिया था आपको nine seven five three seven four double nine eight six, इसमें आप मुझे ज्वाइन लिख के भेज देना, ठीक है। इसमें आपको ज्वाइन जो भी आप तैयारी कर रहे हैं PNST तो इसमें आपको पूरा कोर्स सिस्टमेटिक करवाया जाएगा Chapter wise, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए यू हैड लॉक लिखा हुआ है, बहुत ही बेसिक चीज़ है, हेड है तो हेड के बाद में हमेशा लॉक की जगह क्या आ जाएगा, लॉक्ड आ जाएगा, मतलब वर्ब की आ जाएगी थर्ड फॉर्म। बोलो क्लियर हुआ यहाँ तक? तो ये पंद्रह क्वेश्चन मैंने आपको करवा दिए, इलेवन क्वेश्चन करवा दिए, और अगले वीडियो में बाकी के क्वेश्चन भी हम कंटिन्यू करेंगे। ये वीडियो अगर आपको अच्छा लगा हो तो मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएं, और भी अगर आपको कुछ डिमांड हो तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं, ठीक है। चलिए मिलेंगे हम नेक्स्ट वीडियो में। Thank you so much.